राधे राधे दोस्तों, Khushi ki rasoi में आपका स्वागत है।
सो गाइस, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो में बने रहिए। तो आज हम एकदम न्यू रेसिपी लेके आए हैं आपके लिए, एकदम यूनिक सी रेसिपी जो कि आज से पहले आपने नहीं बनाई होगी। तो आज हम sagapyazkanimona बनाएंगे, वो भी एकदम यूनिक तरीके से, और खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है, मैं गारंटी देती हूँ। तो हो सके तो एक बार इस तरीके से बना के ट्राई ज़रूर करिएगा। तो इसके लिए हमने चार से पाँच सागा लिया है, चार से पाँच सागा लिया है और उसको अच्छे से काट लेना है। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो, मैंने ऐसे बड़े-बड़े पीस में इसको चॉप करके लिया हुआ है। बहुत छोटे पीस में नहीं करना है क्योंकि आपको बाद में इसे ग्राइंड करना है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो मैंने बड़े-बड़े पीसों में इसको काट लिया है, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हो। और उसका प्याज जो है अलग से रख लिया है। उसका प्याज का यूज़ कब होगा मैं आपको बताऊंगी। तो आप देख पा रहे हो जैसा कि मैंने सारा सागा काट लिया है। और इसी के साथ मैंने जो ये चार से पाँच प्याज है, चार से पाँच प्याज़ों का सागा लिया है, इतने में चार से पाँच लोगों के लिए सब्जी आराम से बन जाती है। फिर इसके बाद इसको दो से तीन पानी सागा को वॉश कर लेना है, वॉश करके ले लेना है। तो मैंने वॉश करके ले लिया है। अब हमें क्या करना है, एक बाउल लेना है। अब बाउल में थोड़ा सा लेना है पानी। अब उसी पानी में सागा को कर देना है ऐड, और ऐड करके इसे हमें चलना है गैस पे चढ़ा देना है। गैस पे चढ़ा करके इसे बॉईल करना है। तो मैंने यहाँ गैस पे चढ़ा दिया है, गैस ऑन कर दिया है। उसके बाद इसको हमें बॉईल करना है। तो यहाँ पर आप जैसा कि देख पा रहे हो, ये अच्छे से बॉईल हो करके रेडी है। अब क्या करना है, हमें इसको एक किसी प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेना है और ट्रांसफ़र करके इसे होने देना है ठंडा। तब से हम कुछ और इंतज़ाम कर लेते हैं। तो यहाँ जो सागा का प्याज है वो लिया है हमने, दो टमाटर है, हरी मिर्च है, लहसुन अदरक, सभी चीज़ों को हमें चॉप करके ले लेना है। तो यहाँ पर आप जैसा कि देख पा रहे हो, मैंने लहसुन अदरक हरी मिर्च और सागा सभी कुछ काट करके ले लिया है। इसी के साथ दोनों टमाटर हमने काट लिया है। अब इसका एक पेस्ट रेडी करना है। इसी के साथ हमने आलू को ले लिया है। जैसा कि आप देख रहे हो, आलू को हमने काट करके लंबे लंबे पीस में, बड़े मोटे साइज़ के पीस में चॉप कर लिया। आप अपने पसंद के अनुसार आलू को काट कर ले सकते हो। इसी के साथ आप देख पा रहे हो सागा भी हमारा ठंडा हो चुका है। अब क्या करना है, इसी के साथ हम पहले बरी लेंगे। तो बरी निमोना में बहुत ज़रूरी होती है, इस चीज़ का विशेष ध्यान दें। अगर निमोने में बरी नहीं है तो निमोना का टेस्ट अधूरा अधूरा सा रहता है, इसलिए बरी ज़रूर लें। तो यहाँ पर अब हम लेंगे एक ग्राइंडिंग जार और जार में सागा को ऐड करेंगे और ऐड करने के बाद इसका एक महीन सा पेस्ट रेडी करना है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो, मैंने जार में सागा ऐड कर दिया है और इसका एक पेस्ट रेडी कर लेना है। तो आप पेस्ट देख पा रहे हो, करीब तीन से चार चम्मच पेस्ट हमारा रेडी है। मैंने कटोरी में आपको दिखा दिया है। बहुत ज़्यादा पेस्ट सागा का नहीं लेना है, पर पर्सन के हिसाब से एक सागा का पेस्ट ही लीजिए। तो यहाँ पर आप देख रहे हो, मैंने साथ में सागा वो मसाले भी ले लिए हैं, टमाटर भी ले लिए हैं, प्यूरी जो टमाटर की हमने बनाई है। फिर चलते हैं कढ़ाई की तरफ। तो कढ़ाई चढ़ा करके गैस हमने ऑन कर दिया है। अब इसमें डालेंगे सरसों का तेल। और जब तेल एकदम थोड़ा सा आप डालिए, दो चम्मच करीब, मीडियम साइज़ के चम्मच से। फिर उसके बाद तेल जब गर्म हो जाए तो उसमें मेथी दाने से देना है छौंका, उसी के साथ हम बरी ऐड कर देंगे। और जब बरी हमारी लाल हो जाए तो बरी को बाहर निकाल लेना है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हो। जब से बरी मेरी लाल हुई है तब से आप देख पा रहे हो मेथी भी लाल हो चुकी है। अब क्या करना है, जो मसाले हमने प्याज लहसुन मिर्च वाला पीसा था, अदरक वाला, उसे ऐड कर देना है। और ऐड करके बहुत अच्छे से इसे रेड कर लेना है, मतलब पका लेना है, जैसे आप बाकी मसाले को पकाते हो। जब से ये पक रहा है तब से आप कुछ और काम हो तो कर लीजिए। तो यहाँ पर आप जैसा कि देख पा रहे हो मसाला हमारा धीरे धीरे रेड हो रहा है। सो गाइस, अगर आप इस एक बार इस तरीके से सागा प्याज का निमोना बनाकर खाओगे ना, एकदम यूनिक नई रेसिपी है, आपको बहुत पसंद आएगा, मैं उम्मीद से कह सकती हूँ। हमारे घर में तो बहुत पसंद किया जाता है इसे, तो हो सके तो एक बार बना के ट्राई ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो, और हाँ, इसमें बिल्कुल ऊपर का प्याज नहीं डालिएगा, जो सागा में है बस उसी प्याज से बनाना है। और इसी के साथ आप मुलायम वाला सागा लीजिए जो सॉफ्ट आता है, बहुत बड़ा और चरेर सागा नहीं लीजिएगा, जिसमें छोटी छोटी प्याज लगी होती है, उसी प्याज का निमोना आप यहाँ पर बनाइएगा, तभी निमोना आपका बहुत टेस्टी बनता है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो मसाला हमारा अच्छे से रेड हो चुका है। अब इसी के बाद इसमें हमें टमाटर का पेस्ट रेडी डाल देना है, ऐड कर देना है। तो टमाटर टमाटर का पेस्ट हमने ऐड कर दिया है, आप जैसा कि देख रहे हो। और ऐड करने के बाद इसे थोड़ा सा चला लेना है ताकि नीचे जो प्याज लग रही थी लगे ना, और आँच को एकदम लो मीडियम फ्लेम पे रख देना है। फिर सब्जी मसाला ऐड करेंगे, हल्दी ऐड करेंगे, थोड़ा सा दो चुटकी गरम मसाला ऐड करेंगे। गरम मसाला घर का है इसलिए हमने बहुत थोड़ा सा यूज़ किया है। इसी के साथ हम काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। तो ये बिल्कुल ऑप्शनल है काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आप स्किप भी कर सकते हैं, कलर के लिए है। फिर स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड करके इसे अच्छे से मिक्स करके चला लेंगे। चला करके इसे करीब एक से दो मिनट तक पका लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। एक से दो मिनट आप इसे पका लीजिए। <coughs> <coughs> जैसा कि आप देख रहे हो, मसाला हमारा रेडी है, तेल छोड़ दिया है पकते पकते। जब ये तेल छोड़ दे, एक से दो मिनट में आप कढ़ाई में देख रहे हो साइड साइड में तेल कैसे लग जा रहा है और तेल मसाला एकदम छोड़ चुका है और बीच में भी आपको दिख रहा है। मैं करीब से दिखाती हूँ, आप देख रहे हो जब इस तरीके से मसाला हो जाए फटाफटा तो फिर उसमें आलू ऐड कर दीजिए। इसी के साथ हम सागा भी ऐड कर देंगे और सागा ऐड करके जो सागा का पेस्ट बनाया था उसे ऐड किया है और उसे ऐड करके इसे अच्छी तरीके से करीब दो से तीन मिनट तक और भून लेंगे। तो दो से तीन मिनट इसको अच्छे से भून लीजिए। जैसा कि आप देख रहे हो उसी में बरी ऐड कर दीजिए। बरी आप चाहे पहले ऐड करें चाहे बाद में, कोई प्रॉब्लम नहीं है उससे। तो ऐसे ही करके भून लेना है। अब भूनते वक्त आप मीडियम फ्लेम पे गैस को रख के भूनिए, बहुत ज़्यादा हाई नहीं, बहुत ज़्यादा लो नहीं। मीडियम फ्लेम पे गैस को रखिए और इसको अच्छे से भून लीजिए। जब ये तेल छोड़ दे साइड से, आप देख रहे हो कि आलू भूनते भूनते साइड से तेल छोड़ दी है। तो अब इसके बाद क्या करना है, हमें इसमें पानी ऐड करना है। तो पानी यहाँ पर कितना ऐड करना है मैं आपको बताऊंगी, पहले थोड़ा सा और भून लेती हूँ इसको। तो यहाँ आप जैसा कि देख पा रहे हो, थोड़ी देर बाद मैंने चलाया करीब एक मिनट रुक के, फिर उसके बाद अब हमें पानी ऐड कर देना है। तो पानी इसमें आलू इतना ऐड करना है कि आलू इसकी डूबी हो। तो आप जैसा कि देख रहे हो आलू इसकी डूब गई है और मीडियम फ्लेम पे हम सब्ज़ी को पकाएंगे। आलू के बराबर पानी रखना है और सब्ज़ी को पका लेना है मीडियम फ्लेम पे। जैसा कि आप देख रहे हो धीरे धीरे ये बलकाव दे रहा है। अब क्या करना है, इसे हमें ढक देना है। ढक करके करीब दस मिनट तक छूना भी नहीं है और इसको अच्छे से पकने देना है मीडियम फ्लेम पे। दस मिनट बाद आप एक बार खोल के चेक कर लीजिए आलू पकी है या नहीं, क्योंकि इसका सालन तो पक चुका है। तो एक बार चेक कर लेते हैं। तो अभी आलू थोड़ा सा कच्ची है, एक तार, तो पाँच मिनट के लिए और ढक करके रख देते हैं और पाँच मिनट बाद फिर से हम देखेंगे। तो यहाँ पर फिर से हम चेक कर ले रहे हैं एक बार। एक तार ही कच्ची थी, आलू पक गई होगी, लेकिन फिर भी चेक कर लिया जाता है। तो चेक करके आप इसको क्या करना है, गर्मा गर्म करिए सर्व। सब्जी आपकी बन कर के रेडी है, आपका निमोना गर्मा गर्म रेडी है। अगर आपके पास हरी मटर है तो इसमें हरी मटर भी ऐड कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है, लेकिन खड़ी मटर ऐड करिएगा। तो इस पर थोड़ा सा धनिया पत्ती से कर देंगे डेकोरेट फ्रेशनेस के लिए।
और डेकोरेट करके गर्मा गर्म कर लेंगे सर्व। सो गाइस, आज की रेसिपी आपको कैसी लगी एक बार कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। रेसिपी पसंद आई हो तो फ्रेंड और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबा लें ताकि जो नई नई वीडियोस है हमारी वो आप तक पहुंचती रहे सबसे पहले। चलिए अब हम मिलते हैं ऐसी ही यूनिक रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.